ओके हेलो फ्रेंड कैसे हो आप सब मैं हूँ विशी और आप देख रहें बॉन्टू इन्वेश यूट्यूब चैनल रिटाइन्मेंट के लिए ले लो बंगला गाडी सब कुछ देगा चलिए जानते हैं कौन सा है स्टोक है क्या इसके फंडामेंटल है क्या इसके टेक्निकल होले और किस वेल्यू पर हमें बाय करना चाहिए और अभी तक आपने अमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लिए इससे ही स्टोक मार्केट के रिगार्डिंग वीडियो हम हरोज हर दिन लेते आते हैं और जो बाजू में गंटे वाला बटन है उससे जरूर दबा दिजिए जिसको आपको अमारे नोटिपिशन सबसे पहले मिल जाए अब हम इसके वेल् आप इसकी EV to EBITDA ratio देख लिजिए 45% है आप इसकी dividend yield देख लिजिए 1.16% की dividend yield है आप इसमें क्या ROC देख लिजिए 92.27% की ROC है क्या है यह मैंने चेंज किया क्या इधर मेरे को सही नहीं लग रही थी इसलिए मैंने दूसरी वेबसाइट के जाके वहां से इधर करेक्टिर इसलिए इसकी ROC 92.27 है आप इसमें ROE देख लिजिए 80.91% की ROE है अब हम इसके quarter to quarter result के बारे में बात करेंगे आप इसकी net sales देख लिजिए 4.83% अप आईए पिछले quarter से इस quarter के comparison में आप इसकी net profit देख लिजिए जिसमें भी 6.51% की offset दिखाई दे रही है जो कि एक अच्छ बढ़िया upset दिखाई दे रही है जो भी एक अच्छी बात है इस company के लिए अब हम इस company के annual result के बारे में बात करेंगे जो की year to year result होता है आप इसमें net sales देख लिजिए पिछले year से इस year में net sales में 8.75% की upset देखने को मिलिए जो कि एक अच्छी बात है आप इसमें net profit देख ल अब हम इस company के share holding pattern के बारे में बात करेंगे प्रमोटर के पास 67.19% के एक बढ़िया holding रखी हुए आप इसमें FIS की holding देख लिजे 11.83% आप इसमें mutual fund की holding देख लिजे 2.14% आप देखिए इस company ने एक भी stock अपना गिरवी नहीं रखा जो की एक बहुत ही अच्छी बात है च आप देख लिजे large cap company है dividend भी अच्छा पे करती है और देख लिजे FMCG इंडस्ट्री में वर्क करती है चलिए अब जानते कहां में entry लेनी चाहिए जिसे हमें एक long term में बढ़िया सा profit हो और अभी तक आपने अमारे इस चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe जरूर कर लिजे एसे वीड उस्तान यूनिलेवर के चार्ट के उपर आप देख लिजे जो यह trend line है वहाँ यह हर बार support लेती है देख लिए इधर भी इसने support लिया था बाद में उपर जाके नीचे आके बाद में इधर भी support लिया हाल फिलार में फिर से अपनी trend line की और आने की कोशिस कर रहा है तो जो देखे यह इसकी trend line है जहां यह support लेता है तो हम क्या करेंगे हम इसी के पास ही buy करेंगे इसलिए क्या है कि हमारा जो buying लेवल है यह trend line के करीब है चाहे रेक्टेंगल ड्रो किया है यह price कौन से है आप यह price गिन लिजे 1725 यह price निकलती है approach आप price गिन लिजे 1725 निकलती है तो for long term investment और जो इसकी जो क्या है कि resistance लाइन है वो कहा ही के उपर देख लीजिया आप इसकी resistance लाइन देख लीजे साड़ाए 1800 के करेंगे यह mostly resistance लेता है देख लीजे पिछले पर भी इदर इस बार भी थोड़े इसके पेले थोड़ा इदर उसके पास करीब जाके नीचे आ गय मिसकी उसकी resistance लाइन है 1850 के करेंग और जो इसकी means के जहां यह support लेता है एक trend line है और यह जो support line है वो support line है वो trend line 1725 और 1650 के बीच में है और अभी तक आपने अमारे इस चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe जरूर कर लिए और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा द सबस्टाव में पृर करे जब झाद सकांगे जरूर org जिए तर दे में में पूर उसे हैं उसे अज़ बुरार देवलो और देवलो